अभी तक हमने निजी एवं सार्वजनिक उपक्रम या संगठनों की चर्चा की, उनके बारे में जाना। वो होते क्या हैं, उनकी विशेषताएँ क्या होती हैं, उनसे होने वाले लाभ क्या होते हैं और साथ ही साथ उनके दोष क्या होते हैं। आइए हम इसी चैप्टर से एक तीसरा टॉपिक लेते हैं जो कि है ग्लोबल एंटरप्राइज या जिसे हम मल्टीनेशनल कंपनीज या कॉरपोरेशन भी कहते हैं। इसे हम हिंदी में बहुराष्ट्रीय कंपनियां कहते हैं। जैसे कि नाम से स्पष्ट है, बहुराष्ट्रीय मतलब कई राष्ट्रों से। तो अब हम इसे किस तरीके से समझ सकते हैं? अगर हम इसका सीधा साधा अर्थ निकालें तो वे कंपनियां जिनका पंजीयन एक देश में होता है लेकिन वह व्यवसाय जो है विभिन्न देशों में करती है, उन देशों में वो क्या करती है, उत्पादन का कार्य भी करती है और अपने उत्पाद को विक्रय करने का कार्य करती है या वहाँ पे व्यवसाय करती है। अगर हम इसे साधारण भाषा में इस तरीके से समझें कि वे कंपनियाँ बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ कहलाती हैं जो कि एक जो है देश से उसका उद्गम होता है या मूल आधार उसका किसी एक देश का होता है, लेकिन वह व्यवसाय के लिए अन्य कई देशों में स्थापित की जाती है उनकी ब्रांचेस, ब्रांचेस यानी शाखाएं। यहाँ पे देखिए बच्चों, दो चीज़ें हम बात करेंगे। पहली बात हम बात करेंगे कि उसका मूलाधार क्या है, मतलब उसका कॉन्सेप्ट, मतलब जो उस कंपनी की स्टार्टिंग पॉइंट क्या हो रही है। कोई एक देश है जहाँ उसका पंजीयन हो रहा है, जहाँ से वो शुरू हो रहा है, लेकिन फिर क्या हुआ, बढ़ने के बाद क्या हुआ, उसके विकास के बाद वह क्या करता है, दूसरे अन्य देशों में भी अपनी कई सारी ब्रांचेस ओपन कर लेता है और वहाँ पे व्यवसाय शुरू करता है। तो ये होती है बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ। अगर हम बहुराष्ट्रीय कंपनी के उद्देश्य को देखें तो बहुराष्ट्रीय कंपनियों का जो मुख्य उद्देश्य होता है वो होता है प्रतियोगिता में वृद्धि करना और साथ ही साथ घरेलू एकाधिकार में कमी करना। दो बातें मैंने कही। पहली बात कही मैंने कि प्रतियोगिता में वृद्धि करना। पहले इसको समझेंगे कैसे होती है। आपने दैनिक जीवन में देखा ही हुआ है कि आप जिस साबुन का यूज़ करते हैं उसमें भी कई ब्रांड्स आते हैं जो कि नेशनल भी होते हैं, मल्टीनेशनल भी होते हैं। ठीक है, अब साबुन में ही हम ले लेते हैं तो नेशनल और मल्टीनेशनल की बात करें तो पतंजलि का साबुन आप यूज़ करते हैं, उसके अलावा लक्स भी है, डव भी है, सिंथॉल भी है और ऐसे कई ब्रांड्स हैं जो कि आप सुन सकते हैं। छोटा सा एक प्रोडक्ट हम और यूज़ करते हैं जिसे हम कहते हैं कोलगेट, इसका भी एक उदाहरण ले सकते हैं, या टूथपेस्ट हम कहें तो ज़्यादा अच्छा है। कोलगेट तो एक ब्रांड है जो कि एक इंटरनेशनल ब्रांड है या मल्टीनेशनल ब्रांड है। ऐसे कई कंपनियां हैं जो टूथपेस्ट का निर्माण करती हैं और आप उन टूथपेस्ट को यूज़ करते हैं, आप और हम एज अ कस्टमर। तो क्या हुआ, इनमें क्या हुआ, प्रतियोगिता में वृद्धि हुई, कहने का मतलब है। ऐसे कई विभिन्न देशों के ब्रांड्स जो हैं इस देश में या दूसरे देशों में व्यवसाय कर रहे हैं जो कि प्रतियोगिता में वृद्धि करते हैं। अब प्रतियोगिता में वृद्धि करने से क्या होगा? दो बातें होंगी। पहली बात तो ये, मार्केट में वही लोग जो व्यवसायी व्यवसाय कर पाएँगे जिनकी प्रोडक्ट यानी उत्पाद की क्वालिटी अच्छी होगी। और दूसरी बात ये कि जो व्यापारी या जो व्यवसायी एकाधिकार की कारण क्या कर रहे थे अभी तक, जो मैं दूसरा पॉइंट ले रही हूँ, घरेलू एकाधिकार, उस वजह से क्या कर रहे थे, अपने प्रोडक्ट या उत्पाद को उच्च कीमतों पर बेच रहे थे। अब उनको क्या करना पड़ेगा, उसकी कीमत को कम करना पड़ेगा, या जो प्रतियोगिता चल रही है या मार्केट में जो प्रतियोगी जिस तरह की प्राइस मेंटेन कर रहे हैं उसी प्राइस को उनको मेंटेन करना पड़ेगा। नहीं तो दूसरा ऑप्शन क्या हो सकता है कि अपने प्रोडक्ट की क्वालिटी को मेंटेन करें। तो भाई हर चीज़ का एक लेवल होता है, आप उससे ऊपर नहीं जा सकते। तो क्या करना पड़ेगा, जब एकाधिकार की बात हम करें, घरेलू एकाधिकार की, मोनोपोली कहते हैं जिसे हम, उसकी बात करें तो उसमें कमी अपने आप आएगी। अगर हम पेस्ट की ही बात करें, टूथपेस्ट की, तो क्या हम उसमें बहुत कुछ ऐड करके कुछ डिफरेंट कर सकते हैं? नहीं। आपने बीच में सुना होगा पेस्ट एक ब्रांड आता था, क्या आपके पेस्ट में नमक है, क्या आपके पेस्ट में पुदीना है, क्या आपके पेस्ट में ये है वो है। तो ये क्या है? ये एक मार्केटिंग करने का तरीका है और अपने पेस्ट को या टूथपेस्ट को अलग-अलग तरीके से विक्रय करने का तरीका है, जिससे क्या होगा, एक तो उनकी मोनोपोली इंक्रीज़ करना चाहते हैं या अपने एकाधिकार जमाना चाहते हैं उस प्रोडक्ट या उस सेक्टर में, जिससे कि उनका जो प्रोडक्ट है उनको ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में क्या किया जाए, यूज़ किया जाए, कंज्यूम किया जाए। साथ ही साथ क्या हो, उनके कस्टमर जो हैं बढ़ते चले जाएं और उनके जो प्रतियोगी हैं मार्केट से ख़त्म हो जाएं। तो जब बहुराष्ट्रीय कंपनियां जब काम करती हैं तो इन्हीं दो उद्देश्यों के लिए काम करती हैं। पहला इनसे क्या होता है कि प्रतियोगिता में वृद्धि होती है और दूसरी बात होती है कि घरेलू एकाधिकार में कमी आती है। तो बच्चों इस तरीके से आपने बहुराष्ट्रीय कंपनियों को जाना है। आइए अब इनकी दो परिभाषाएं देखते हैं और इसे और अच्छी तरीके से जानने की कोशिश करते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, आईएलओ रिपोर्ट के अनुसार बहुराष्ट्रीय उपक्रम की आवश्यक प्रकृति इस बात में निहित है कि बहुराष्ट्रीय उपक्रमों का प्रबंधकीय कार्यालय एक देश में स्थित होता है, जिसे सुविधा के लिए गृह देश कहते हैं। ठीक है, जबकि उपक्रमों का व्यवसाय कई अन्य देशों में किया जाता है जिन्हें मेज़बान देश कहते हैं। दूसरी एक और परिभाषा देखते हैं जो कि IBM world trade corporation द्वारा दी गई है। एक बहुराष्ट्रीय निगम वह है जो अनेक देशों में अपनी गतिविधियां चलाता है, उन देशों के अनुसार विकास एवं निर्माण कार्य करता है, जिसका बहुराष्ट्रीय प्रबंध होता है और जिस पर बहुराष्ट्रीय स्वामित्व होता है। इन दो परिभाषाओं को जानने के बाद अगर हम निष्कर्ष निकालें तो बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ वे कंपनियाँ होती हैं जिनका पंजीयन एक देश में होता है, किंतु वह जो है अपने व्यवसाय को विभिन्न देशों में करती हैं। ठीक है? और क्या करती हैं, वे अपने व्यवसाय का प्रबंध भी उसी देशों से चलाती है। वहाँ वो निर्माण कार्य भी करती हैं और वह अपना विकास करती हैं, साथ ही साथ उत्पादन के साथ साथ क्या करती हैं, अपने उत्पादों को विक्रय भी वो वहीं करती हैं। तो ये हुए मल्टीनेशनल्स। अब हम देखते हैं कि कुछ भारतीय बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ कौन सी हैं और कुछ जो है विदेशी बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ कौन सी हैं। आप ऐसे बहुत सारी कंपनियों को जानते हैं जो कि भारतीय उपराष्ट्रीय कंपनियाँ हैं। मैं कुछ उदाहरण देना चाहती हूँ। उदाहरण इस प्रकार हैं, जैसे कि टाटा मोटर्स, आपने नाम सुना होगा, उनका ONGC। इसी तरह अगर आपने विप्रो कंपनी का नाम सुना होगा तो उनके एशियन पेंट्स, ठीक है। और जो है अगर हम औरबिंदो फार्मा, ये मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, इनकी स्टरलाइट एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है जहाँ जो इंडिया में है और जो इंडियन है। तो ये भारतीय बहुराष्ट्रीय कंपनियां हैं। अगर इसी तरह हम बात करें जो है विदेशी बहुराष्ट्रीय कंपनियों की, तो ये तो बहुत ही इजी है बताना, आप सबको पता होगा, Coca Cola, Pepsi, Brooke Bond, Hindustan United Lever, इसके अलावा लिप्टन, ठीक है। और अगर हम उसमें बात करें टोयोटा और सुजुकी, ये सारी कंपनियां जो हैं बहुराष्ट्रीय कंपनियां हैं। कौन सी? विदेशी बहुराष्ट्रीय कंपनियां। ब्रुक बॉन्ड की देखें तो वो यूके की कंपनी है, हिंदुस्तान लीवर जो देखें वो भी यूके की है, लिप्टन देखें तो वो भी यूके की है। और उसके बाद अगर हम कोका कोला की बात करते हैं तो वो यूएसए की है। उसके बाद अगर हम बात करें टोयोटा और सोनी और सुजुकी, ये तीनों जो ब्रांड मैं नाम बता रही हूँ ये तीनों जापान के ब्रांड्स हैं। तो ये हो गए विदेशी बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ। तो बच्चों इस तरीके से आपने क्या किया, बहुराष्ट्रीय कंपनियों के कॉन्सेप्ट को जाना और साथ ही साथ भारतीय बहुराष्ट्रीय कंपनियों के उदाहरण देखे और विदेशी बहुराष्ट्रीय कंपनियों के उदाहरण देखे। आइए अब हम इन बहुराष्ट्रीय कंपनियों की कुछ विशेषताओं से रूबरू होते हैं और जानते हैं कि ये जो विशेषताएं हैं वो क्या हैं। अब हम विशेषताओं की बात कर रहे हैं तो जैसे कि विशेषताएं आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, पहली विशेषता कहती है केंद्रीय प्रबंध यानी सेंट्रलाइज्ड मैनेजमेंट। जैसे कि मैंने बात किया था कि इसमें क्या होता है, बहुराष्ट्रीय कंपनियों में एक हेडक्वार्टर होता है, हर कंपनी का एक हेडक्वार्टर होगा और वो हेडक्वार्टर क्या होगा, एक देश में स्थापित होगा। ठीक है, जो देश की बहुराष्ट्रीय कंपनियां हैं उनके हेडक्वार्टर्स हमारे देश में स्थापित होंगे और उनकी डिफरेंट ब्रांचेस यानी विभिन्न शाखाएं अलग-अलग देशों में होगी। जैसे कि एक ब्रांड हम ले सकते हैं एसबीआई, जो कि सर्विसेज देती हैं। ये एसबीआई जो है वो न केवल हमारे देश में काम करती है, बल्कि इसके अलावा कई ऐसे देश हैं जहाँ पर उनके जो ब्रांचेस हैं वो स्थापित किए गए हैं हमारे देश के अलावा भी। ये सेवा है, ये उत्पादन या मैन्युफैक्चरिंग यूनिट नहीं है। बैंकिंग सुविधा देती हैं ये एसबीआई, जैसे कि आप अच्छे तरीके से जानते हैं। तो मैं बात कर रही थी केंद्रीय प्रबंध की, तो मैंने एसबीआई का उदाहरण दिया था इसमें। इसमें क्या होता है, हेडक्वार्टर जो होता है वो अपने देश में होता है जहाँ से उस कंपनी का उद्गम हुआ, और उसकी शाखाएँ क्या कर दी जाती हैं, विभिन्न देशों में फैलती हैं या विकसित होती हैं, या वहाँ पर जाकर अपने मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को या अपने सर्विसेज को क्या करती हैं, शुरू करती हैं और वहाँ के लोगों को वो फैसिलिटीज़ उपलब्ध कराती हैं। तो इससे हमने समझा कि इनका जो प्रबंध होता है वो केंद्रीय होता है। और इसमें क्या होता है, जो बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ दूसरे देशों में कार्य करती हैं वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे उनका प्रबंध चलता है, लेकिन हेडक्वार्टर्स से ही उनको सारी जो अनुमतियाँ हैं वो लेनी पड़ती हैं किसी भी विशेष कार्य को करने के लिए, निर्णय को लेने के लिए। ठीक है, आइए अब दूसरी विशेषता की ओर आगे बढ़ते हैं। दूसरी विशेषता कहती है विश्व स्तर पर फैलाव, यानी वर्ल्ड वाइड स्प्रेड। जैसे कि मैंने बताया कि ये जो बहुराष्ट्रीय कंपनियां हैं विश्व में कई देशों में अपना विकास एवं विस्तार करती हैं, अपने आप को स्थापित करती हैं। तो इससे क्या समझ में आता है कि ये जो है एक आर्थिक अर्जन भी करती हैं अपने देश के लिए। क्योंकि अगर ये वर्ल्ड मतलब विश्व में अगर अपना फैलाव करेंगी, विश्व स्तर पर अपना फैलाव करेगी, तो क्या होगा, अलग-अलग देशों से वो आर्थिक अर्जन करेंगी और फाइनली क्या होगा, जो आय आएगी वो कहाँ आएगी, वो अपने ही देश में आएगी। इससे क्या होगा कि जो अपने देश की फाइनेंशियल पोजीशन है, है ना, जो अपने देश की इकोनॉमी है वो स्ट्रांग होगी या मजबूत होगी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट विशेषता की ओर या अगले विशेषता की ओर। अगली विशेषता कहती है उच्च क्वालिटी के उत्पाद, बेटर क्वालिटी। अब इसमें क्या होता है, जब बेटर क्वालिटी प्रोडक्ट की बात करें, जैसे मैंने आपको बहुराष्ट्रीय कंपनियों के दो उद्देश्य बताए थे कि क्या करते हैं ये, कि प्रतियोगिता में वृद्धि करते हैं। तो जब प्रतियोगिता में वृद्धि होगी तो मार्केट में किसी भी व्यवसाय को सस्टेन रहने के लिए या बने रहने के लिए क्या करना पड़ेगा, अपने उत्पाद की क्वालिटी को हमेशा मेंटेन करके रखना पड़ेगा। अन्य प्रतियोगी उत्पादों से क्या करना पड़ेगा, उनको अपने आप को बेहतर साबित करना पड़ेगा। ठीक है, देखिए अब अगर हम उसका अच्छा उदाहरण लें तो हम ये देख सकते हैं कि मार्केट में जो पावर ड्रिंक्स आते हैं या मिल्क में हम चॉकलेट पाउडर बच्चों को सुबह घोल के देते हैं या हम पावर बूस्टर्स पावर पाउडर भी कह सकते हैं, जैसे कि बोनवीटा हुआ और भी सारे ब्रांड्स आते हैं। तो ये क्या करते हैं, अपने आप को बेहतर बनाने या बेहतर दिखाने की कोशिश करते हैं कि हमारे प्रोडक्ट में ये ये चीज़ें हैं, हमारा प्रोडक्ट जो है आपके बच्चों में इन इन प्रोटीन्स विटामिन्स के साथ इन इन चीज़ों का विकास करेगा और आपका बच्चा जो है बहुत ही स्ट्रांग होगा, फिज़िकली फ़िट होगा, मेंटली स्ट्रांग होगा। एक से पाँच वर्ष तक के बच्चों की आयु के जो बच्चे हैं उनमें इस समय दिमाग का विकास होता है। तो ये भी गुण बताया जाता है कि आप उस समय भी ये प्रोडक्ट पिलाइए, ये प्रोटीन शेक्स भी अवेलेबल कराते हैं। तो ऐसे जो मैं बात कर रही थी कि ये लोग क्या करते हैं, अपने क्वालिटी को स्ट्रॉन्ग करते हैं, जो कि एक विशेषता थी और इसे हमने इस उदाहरण से समझा। अगली जो विशेषता की बात कर रहे हैं, बड़ा आकार। अब अगर हम बिग साइज़ की बात करें तो साइज़ में कैसे नाप सकते हैं? क्या हम ऐसे नापेंगे कोई ब्रांड इस तरह से, वो इतना बड़ा ब्रांड है या वो इतना बड़ा ब्रांड है? नहीं, हम किसी भी कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन की साइज़ को कैसे नापते हैं कि मार्केट वैल्यू क्या है उसकी। बहुत से ब्रांड्स आप जानते हैं जिनकी मार्केट वैल्यू जो है मिलियंस में जाती है। आप इसको इंटरनेट पे सर्च कर सकते हैं, गूगल कर सकते हैं और देख सकते हैं कि आपके जो फेवरेट ब्रांड्स हैं या ब्रांड्स जो आप यूज़ करते हैं, चाहे वो वॉच पहनते हो या आप ड्रेस पहनते हो, इसके अलावा आप अगर कोई भी अलग एसेसरीज़ यूज़ करते हो या फूड प्रोडक्ट्स यूज़ करते हो या मेडिसिन्स यूज़ करते हो, तो उनका जो मार्केट वैल्यू है या जो उनकी संपत्ति कह सकते हैं हम, उनकी संपत्तियाँ कितनी हैं। तो इससे हमने क्या देखा है कि बड़े आकार वाली एक विशेषता को समझा है जो कि मल्टीनेशनल ब्रांड्स में मैं हमने डिस्कस की। अब हम बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय बाजार तक पहुंच, एक्सेस टू इंटरनेशनल मार्केट। अब क्या होता है, जब ये बहुराष्ट्रीय कंपनियां विभिन्न देशों में अपने आप को स्थापित करती हैं, अपना विकास करती हैं, अपना विस्तार करती हैं, वहाँ अपना व्यवसाय करती हैं, तो उनकी जो पहुँच होती है वो अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार तक हो जाती है। लेकिन वहाँ तक पहुँचने के लिए उनको जो स्ट्रगल करना पड़ता है, जैसे कि आप जानते हैं वो कौन-कौन से स्ट्रगल हो सकते हैं। सबसे बड़ी बात है कि अपने प्रतियोगियों के सामने या अपने प्रतियोगी जो ब्रांड्स हैं उनके सामने अपने आप को अच्छा दिखाना या बेहतर दिखाना या उनके साथ चलना, कम से कम अपने प्रोडक्ट की क्वालिटी को मेंटेन करना, अपने मार्केट वैल्यू बनाना, साथ ही साथ अपने जो ऑफिस का एनवायरनमेंट को मेंटेन करना, मार्केट में अपनी एक प्लेस वैल्यू बनाना, ये सारी चीज़ें जो हैं इनको हेल्प करती हैं इंटरनेशनल मार्केट को एक्सेस करने में।
अगली विशेषता की ओर बढ़ते हैं जो कि कहता है कि विज्ञापन पर विशेष ध्यान, स्पेशल अटेंशन टू एडवर्टाइजमेंट्स। जैसे कि बच्चों आपने देखा ही है कि एडवर्टाइजमेंट्स इतने आकर्षक बनाए जाते हैं कि कस्टमर क्या हो, आकर्षित हो और उन ब्रांड्स को खरीदें। चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के प्रोडक्ट के लिए हम बात करें, चाहे सर्विसेज के लिए बात करें, हमेशा ये लोग क्या करते हैं या ये बहुराष्ट्रीय कंपनियां क्या करती हैं, ये लोग फोकस्ड होती हैं कि कितनी अच्छी तरीके से अपने प्रोडक्ट को या अपने सर्विसेज को प्रमोट कर सके। इस प्रमोशन के लिए वो क्या करती हैं, बेहतर एडवर्टाइजमेंट्स करती हैं। अगली विशेषता देखते हैं जो कि है विशाल वित्तीय साधन। अब चूंकि इनका वित्तीय साधन विशाल होता है, इनके पास बहुत सारे संसाधन हैं, पूंजी इनके पास बहुत ज़्यादा मात्रा में होती है क्योंकि इतना बड़ा बिजनेस इनका फैला हुआ है, तो क्या होता है, अगर इनको पूंजी की आवश्यकता भी होती है तो इनको आसानी से लोन भी मिल जाता है। यदि ये बैंक में जाएंगे, अपने ब्रांड नेम पे ही अगर लोन लेंगे तो इनको लोन मिल जाएगा। ऐसा क्यों होता है? Because of their brand name, क्योंकि वो फेमस इतने हैं, उनकी प्रसिद्धि इतनी है, लोग उन पर विश्वास करते हैं कि ये इतनी बड़ी कंपनियां हैं जो विदेशों में, ठीक है, विदेशों में व्यापार कर रही हैं, मिलियंस कमा रही हैं, देश को आर्थिक रूप से स्ट्रॉन्ग करने में मदद कर रही हैं। तो हम कह सकते हैं कि ये जो कंपनियां या बहुराष्ट्रीय कंपनियां होती हैं, ये वित्तीय, विशाल वित्तीय साधन एकत्रित करती हैं। अंतिम विशेषता की ओर चलते हैं और देखते हैं ये अंतिम विशेषता क्या है। अंतिम विशेषता कहती है आधुनिकतम टेक्नोलॉजी। ये जो बहुराष्ट्रीय कंपनी होती हैं मार्केट में सस्टेन रखने के लिए अपने आप को, मतलब जो एनवायरनमेंट चल रहा है उसके हिसाब से अपने आप को हमेशा चेंज करते रहती है। कोई नई टेक्नोलॉजी अगर मार्केट में आती है तो उसको तुरंत ग्रास्प कर लेती है, मतलब तुरंत उसको अपने साथ कर लेती है और अपने व्यावसायिक वातावरण में उसको उतार लेती है, अपने ऑर्गेनाइजेशन में उस तरह के काम करने लगती है, चाहे वो आधुनिक टेक्नोलॉजी मशीनों से रिलेटेड हो, चाहे सॉफ्टवेयर से रिलेटेड हो या किसी भी प्रकार से रिलेटेड हो। ये लोग क्या करती हैं, अपने आप को बनाए रखने के लिए, अपना व्यवसाय के विस्तार एवं विकास के लिए हमेशा क्या रहती हैं, अपडेट रहती हैं और आधुनिकतम टेक्नोलॉजी से लेस रहती हैं। तो बच्चों इस तरीके से आपने क्या किया कि बहुराष्ट्रीय कंपनियों की विशेषताओं के बारे में जाना।